नमस्कार विकली आउटलूक में आपका स्वागत है पिछले अपते की अगर बात करें बुलियंस की खास करके तो बुलियंस के मार्केट के अंदर हमने एक अच्छी खासी मुमेंटम मार्केट में बनते वे देखी MCX में बुल्डेक्स की अगर बात करें तो मार्केट फ्लेटी स्टोन था जबकि सोने में हमने आदे परशन की तेजी और चांदी में आदे परशन की गिरावट बनते वे देखी कई ना कई मार्केट में अंसर्टेटी का माहुल बना हुआ है इंटरनेशनल में भी हमने देखा प्राईजर्स सतरा सो सतर के नीचे नी जा पा रही है नहीं 800 के उपर सस्टिन कर पा रहा है जिस दंग से पिछले कुछ मीटिंग्स में फैड ने क्लियर कहा है कि बॉन बाइंग का जो प्रोग्राम में उसको रोपना पड़ेगा और साथ में इंटरसेट 2022 में भड़तावा दिखेगा जिसकी वज़े से सोने में और चांदी में दबाव बना हुआ है वहीं साथ में इंफलेशन कंसर भी बना हुआ है जिसके चलते गॉड्ड में एक एग सपोर्ट मेटर भी दिखाई दे रहा है करोना का concern है ये भी मार्केट में कही न कहीं supportive news दे रहा है जिसकी वज़े से सोने और चांदी में हमने काफी बड़ा एक range bound trade होते वे दिखा है साथ में हमने ये भी देखा कि gold silver ratio में जो चड़ाव है जिसकी वज़े से gold चांदी के मुकाबले ज़्यादा outperform कर रहा है अगला हपता market फिर से एक दाइरे में रहनी की उमीद है इनकेस geopolitical tension जी दंसे Beijing Olympics को देखकर कही न कहीं concerns बन रहा है कि US, China, Russia, Ukraine यहाँ पर अगर कुछ concerns होता है तो कहीं न कहीं gold को फिर से support मिलेगा अगले हपते के अंदर हमें लगता है prices 47.500 से लेकर 48.800 के बीच में trade करेगा buy on drop की रणीती बना के चलनी चाहिए सोने में वहीं अगर चांदी की बात करे तो 60.000 का एक psychological level बना हुआ है unless और इस 60.000 का level बीच नहीं होता है market 60.000 से लेकर 63.500 के बीच में trade करता हुआ दिखाई देगा वहीं अगर हम base metal की बात करें तो base metal के prices के अंदर हमने काफी अच्छी तेजी भी देखी है बट higher level पे prices sustain भी नहीं कर पा रहा है जैसे कि copper की अगर बात करें तो prices के अंदर हमने देखा prices 740-45 के बीच में जाने की कोशिश की बट sustain नहीं कर पा रहे है higher level पे दबाव है क्योंकि करोना के concern की वज़े से demand पे impact पड़ेगा लेकिन वहीं हमने supply concerns भी देखे हैं जो prices को support करते वे दिखाई दे रहे है dollar index इस वक्त 96 के उपर trade करने की वज़े से सभी metals में हम कई ना कई दबाव आते वे देख पा रहे है winter cut की वज़े से overall support matter दिख रहा है December month वैसे भी छुटी का माहूल बन जाता है तो कोई trading बड़ी activity नहीं दिखाई दे रही है कई ना कई अगर copper की अगर बात करें तो prices 725 से लेकर 745 के range में ही trade करता हुआ दिखाई देगा zinc के अंदर हमने inventory slower level पे आने की वज़े से prices को support मिला और हमने 3% से ज़्यादा की तेजी करीबन हमने prices को 277 पे close होते वे देखा technically 270 के ओपर counter coffee strong है जो 282 से 285 तक का भी level दिखा सकता है बट साथ में आप ध्यान रखिए December में volume स्टोर से डीप होते हैं जिसकी वज़से upside कैप रहनी की उमीद है nickel के अंदर iron ore के भाव में continue तेजी है जिसका support nickel को भी मिल रहा है technically 1500 के ओपर counter strong है जो 1560 से 1580 तक का level दिखा सकता है वहीं अगर aluminium की बात की जाए तो यहाँ पे भी हमने inventory 13 साल के low पे आने की वज़े से prices को support आते वे देख रहे हैं जो कहिना कई upside में 211-12 तक का level दिखा देगा LED की अगर बात करें तो LED में भी हमें prices sideways to positive दिखाई दे रहा है energy complex के अंदर हमने काफी बड़ा उचाल आते वे दिखा है कईना के crude के prices में prices को 56-5650 तक का एक level दिखा सकता है जिस दन से करोना का concern कम हुआ है बट inventories काफी important रहेगी साथ में natural gas की अगर बात करें तो prices में recovery जरूर आई है बट 300 के उपर prices sustain करते वे नहीं दिखाई दे रहे overall अगले हपते base metal में buy on drop energy के अंदर salon rally की रणी की अपना के trade करना चाहिए धन्यवाद अब अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग अप नहीं हर दुकानदार की बस एक ही आप Big Bliss Big Bliss चुने केवल 30 सेकंड में अपने स्टोर को दुनिया के सामने लाएं अपने कारोबार को बढ़ाएं मुनाफा कमाएं खुशियां कमाएं Big Bliss Big Bliss हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान